Hello and welcome back guys, आपने ट्यून इन किया है Student Updates. और गाइज आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Jkssb से जुड़ी एक बड़ी अपडेट को लेकर। गाइज Jkssb की तरफ से यहाँ पर जो है 232 new posts जो है वो एडवर्टाइज कर दी गई हैं और यहाँ पर इनके ऑनलाइन फॉर्म जो है वो 10 January 2021 से लगना स्टार्ट हो जाएंगे। गाइज यहाँ पर ये 2020 की सिक्स्थ नंबर की एडवर्टाइजमेंट निकाली गई है Jkssb की तरफ से। और गाइज Jkssb की तरफ से यहाँ पर एक के बाद एक जो है वो एडवर्टाइजमेंट निकाली जा रही है और यहाँ पर कैंडिडेट्स खुद कंफ्यूजन में है कि वो कौन सा फॉर्म फिल करें, कौन सा फॉर्म नहीं फिल करें, कौन से एग्जाम की तैयारी करें, कौन से एग्जाम की तैयारी नहीं करें। सो गाइज आप सभी के लिए एक बड़ी अपडेट हो सकती है। पूरी वीडियो में आपको जानकारी दी जाएगी कि कौन से डिपार्टमेंट में कितनी वैकेंसी है और यहाँ पर आपका फॉर्म जो है वो कब तक लगते रहेंगे। तो वीडियो में आप एंड तक बने रहें। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले हम आपको बताना चाहते हैं कि अगर आप जम्मू कश्मीर से हैं, स्टूडेंट हैं या फिर किसी गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं, करंट अपडेट्स, नोटिफिकेशन, न्यूज़ अपने मोबाइल पर पाना चाहते हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम इसी तरह की अपडेट्स आपके लिए टाइम टू टाइम लाते रहते हैं। तो गाइज जैसे कि आप यहां पर देख पा रहे हैं, government of Jammu and Kashmir J and K service selection board की तरफ से ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है। यहां पर जो है आप देख पा रहे हैं एडवर्टीजमेंट नंबर 6 ऑफ 2020, यानी कि ये सिक्स नंबर की एडवर्टीजमेंट है और 29 दिसंबर को ही ये एडवर्टीजमेंट निकाली गई। और यहाँ पर गाइस बताना चाहते हैं कि ये डिस्ट्रिक्ट डिविजनल और यूटी काडरे की पोस्टर्स हैं। ये सभी जो पोस्टर्स हैं ये सभी यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट डिविजनल और यूटी काडरे की पोस्टर्स देखने को मिलेंगी। और यहाँ पर बात करें सबसे ज़्यादा जो है पोस्टर्स आपको देखने को मिलेंगी वो है हायर एजुकेशन में। हायर एजुकेशन में आपको 138 पोस्टर्स देखने को मिलेंगी। हॉस्पिटलिटी एंड प्रोटोकॉल डिपार्टमेंट में जो है आपको 10 पोस्टर्स देखने को मिलेंगी। होम डिपार्टमेंट में जो है आपको 84 पोस्टर्स देखने को मिलेंगी। और गाइस टोटल जो है आपकी 232 पोस्टर्स देखने को मिलेंगी। और यहाँ पर जो है आपके ऑनलाइन फॉर्म जो है वो 10 January 2021 से लगना स्टार्ट होंगे और आपकी लास्ट डेट जो है वो 31 January 2021 रहने वाली है। और गाइज यहाँ पर जो है बात करें आपकी एज की, तो यहाँ पर जो है आज जितने भी यहाँ पर मैक्सिमम जो फॉर्म फिल होते हैं उनमें यहाँ पर जो है जनरल कैटेगरी की यहाँ पर 40 ईयर एज लिमिट रहती है, यानी कि 40 ईयर से कम आपकी एज होनी चाहिए। तो यहाँ पर भी जो है आपकी 40 ईयर से ही कम एज होनी चाहिए। और बाकी अगर आपके पास कैटेगरी है तो यहाँ पर जो है 43 ईयर एज रहती है। और यहाँ पर जो है बात करें यहाँ पर फिजिकली हैंडीकेप पर्सन की यहाँ पर 42 से कम होनी चाहिए। और यहाँ पर जो एक्स सर्विसमैन है उनकी 48 से कम एज होनी चाहिए। तो गाइज अगर हम बात करें एप्लीकेशन फ़ी की, यानी कि यहाँ पर जब आप अपना फॉर्म फिल करेंगे तो आपकी फ़ीस जो है वो यहाँ पर आपकी थ्री हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ रहने वाली है। और गाइज यहाँ पर Jkssb के जो मैक्सिमम फॉर्म फिल होते हैं उनकी यहाँ पर फीस जो है वो थ्री हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ ही रहती है। सो गाइज यहाँ पर इन फॉर्म की भी यहाँ पर आपकी फीस जो है वो थ्री हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ ही रहने वाली है, यानी कि यहाँ पर आपकी जो फीस है वो ऑनलाइन ही यहाँ पर आपको देनी होगी और आपकी थ्री हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ जो है वो फीस रहने वाली है। और गाइज अगर हम बात करेंगे कि आपकी जो आ, मार्किंग होगी उसमें यहाँ पर आपकी 0.25 जो है वो नेगेटिव मार्किंग रहेगी, यानी कि जो पहले एग्जाम हुए थे उनमें भी यहाँ पर जो है 0.2125 जो है आपकी नेगेटिव मार्किंग रहती है। अगर आपका एक भी जो आंसर है वो गलत होता है तो आपकी जो है 0.25 मार्क्स जो है वो यहाँ पर कट हो जाते हैं। सो यहाँ पर भी आपकी जो है वो नेगेटिव मार्किंग रहने वाली है।
तो गाइज अगर हम बात करेंगे कि आपकी कौन कौन सी यहाँ पर पोस्टर्स देखने को मिलेंगी, तो यहाँ पर जो है आपको देख पा रहे हैं यहाँ पर जो है ये सभी पोस्टर्स जो है वो आपको यहाँ पर आ, मतलब एक ही जगह पे आपको ये देखने को नहीं मिलेंगी। यहाँ पर कुछ यहाँ पर एक एक दो दो भी यहाँ पर कुछ पोस्टर्स हैं और कुछ यहाँ पर जो है आ, बात करें जूनियर असिस्टेंट की तो यहाँ पर जूनियर असिस्टेंट की सिक्स पोस्टर्स हैं और यहाँ पर इसी तरह यहाँ पर जो है अलग अलग यहाँ पर पोस्टर्स आपको देखने को मिलेंगी। सो गाइज अगर इसको वन बाई वन डिस्कस करें तो यहाँ पर वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं हायर एजुकेशन में जो है ट्वेंटी जो है ये सबसे ज़्यादा है, ट्वेंटी सेवन जो है पोस्टर्स आपको देखने को मिलेंगी जूनियर असिस्टेंट की। इसी तरह यहाँ पर जो है आप लाइब्रेरी असिस्टेंट की यहाँ पर जो है फिफ्टीन वैकेंसी देखने को मिलेंगी। मतलब यहाँ पर जो है इस तरह की वैकेंसी जो है देखने को मिलेंगी। लेकिन गाइज मैंने इसको कंप्लीट रीड कर लिया और मैं बताना चाहता हूँ कि यहाँ पर जो है कुछ टेंथ लेवल की पोस्टर्स हैं, कुछ twelfth लेवल की और कुछ Graduate लेवल की। लेकिन यहाँ पर गाइज बताना चाहते हैं कि कुछ पोस्टर्स ऐसी है जिनके साथ आपको जो है आईटीआई होना जरूरी है और कुछ ऐसी हैं कि जिसके साथ यहाँ पर आपके पास ग्रेजुएट के साथ आपके पास जो है थर्टी फाइव वर्ड्स की जहाँ पर आपकी जो टाइपिंग स्पीड होनी चाहिए। तो यहाँ पर जो है आपके पास सर्टिफिकेट होना जरूरी है कंप्यूटर एप्लीकेशन का। तो यहाँ पर जो है आपके लिए ये पोस्टर्स हैं। सो गाइज अगर आपके पास कोई सर्टिफिकेट है या फिर आपके पास आईटीआई है और या फिर सिंपल आपके पास ग्रेजुएशन है या फिर कुछ ऐसी पोस्टर्स है जिसके लिए आपके पास सिंपल ग्रेजुएशन होनी चाहिए या फिर 12th होनी चाहिए या फिर टेंथ होनी चाहिए, लेकिन यहाँ पर ऐसी कम पोस्टर्स हैं। मैक्सिमम पोस्टर्स यहाँ पर जो है आपके पास आईटीआई के लिए पोस्टर्स हैं और यहाँ पर या फिर आपके पास कोई डिप्लोमा है, सर्टिफिकेट है या फिर आपकी टाइपिंग स्पीड अच्छी है। सो इस तरह की यहाँ पर जो है ये मैक्सिमम पोस्टर्स है। सो गाइज यहाँ पर जो है अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक जरूर करें और गाइज अगर आपको कोई डाउट रहता है तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हो, हम आपका रिप्लाई जरूर देंगे। आप इस वीडियो को शेयर जरूर करें। Thanks for watching.